हेलो फ्रेंड्स, आज हम अन्बॉक्स करेंगे Rolls Teak Barrel Select जğो एक नॉर्मल आती है, जो आप लोगों को पता है और एक कंपनी ने, इसके नाया वर्जन निकाला एक नाया प्रोडक्ड बेरल स्लैक्ड, आपको पता है, गाइस की Rolls Teak विस्की इन इंडिया करोडो लाखो लोग इसको पीते हैं इसे खरीबते हैं तो सीग्रम्स का ये एक टॉप का प्रोड़क्ट है और ये हमें समझना चाहिए चलो पहले इसे अन्बॉक्स करते हैं फिर इसके बारे में बात करेंगे इसको पॉक्स से निकालते हैं बाहर और ये है इसकी बॉटल थोड़ा सा इसमें डिफरेंस मुझे लगा है कि इसका बॉटम जो है वो थोड़ा नेरो है और ऐसे कुछ दिखती है बॉटल और ये 750 ml की फ्रेंट्स बॉटल है 42.8 परसेंट इसका इलकॉहलिक स्ट्रेंथ है और जो इसमें अब हम इसकी इंग्रीडियंट्स की बात करें तो ये ग्रे न्यूट्रल स्पिरिट और न्यूट्रल स्पिरिट जो हम कहते हैं मॉलासेश शूगर केन का एक बाय प्रोड़क्ट होता है और मेरे साब से गाइज इसमें अराउंड नाइंटी परसेंट से कम तो मॉलासेश नहीं है 5 परसेंट या 10 परसेंट इसमें विस्की होगी सो अब हम टेस्ट की बात करें तो एलकोहल पंच तो इसमें बहुत ज्यादा फील होता है और कोई ऐसा मेरे को टेस्ट इसमें कुछ नजर आता नहीं है तो गाइस मैं तो रिकमेंड करूंगा कि आप लोग इसको पीए विद चिल स्प्लैश और वाटर बिल्कुल बरब डा के ठंड़े पाने से नीट ना पी है क्योंकि टेस्ट के नाम पर तो कुछ ऐसी खास है नहीं यह कंपनी का एक स्ट्रेटीजी है बस अपने प्रोड़क्ट को बेचने के लिए सोलेरा प्रोसेस लिख दिया लेकिन सोलेरा प्रोसेस बहुत महंगा पड़ता है स्कॉटलेंड स्कॉचेज आती है जो इंपोर्ट होती है इंडिया सोलेरा कास्क सोलेरा प्रोसेस से आती है लेकिन बहुत महंगी पड़ती है यह सीग्द्रम के स्ट्रेटीजी है बस अपना प्रोड़क्ट बेचना है और अराउंड 90 परसेंट तो इसमें मुलासेज ही है और इसमें सब्सक्राइब तो यह आज का रिव्यो और अगर हम प्राइस की बात करें तो इसका अराउंड 750 रूपीज की पड़ती है यह बोटल और देखने में बस ठीक ठाक है और मुझे तो रॉल स्टैक जैसी ही लगी है इसमें कोई मुझे डिफ्रेंस नहीं नजर आया रॉल स्ट अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें थैंक यू गाइस फॉर वाचिंग दिस वीडियो